दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal ने दिल्ली के छत्रसाल स्टेडियम में झंडा फहराया। अपने भाषण में हरियाणा, मणिपुर में हिंसा का उल्लेख करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार पर हमला किया।
स्वाधीनता दिवस का पर्व है, खुशी का मौका है, लेकिन मन का एक कोने में एक छोटी सी व्यथा है। आज मन व्यथित है। देश के कुछ हिस्सों के अंदर आज एक भाई दूसरे भाई से लड़ रहा है। मणिपुर जल रहा है। मणिपुर में एक समुदाय के लोग दूसरे समुदाय के लोगों से लड़ रहे हैं। अभी तक जो लोग एक साथ शांति के साथ रहा करते थे वो आपस में लड़ रहे हैं। इधर हम हरियाणा में देखते हैं, यहां भी दो समुदाय आपस के अंदर लड़ रहे हैं। ये समुदाय उस समुदाय से लड़ रहा है, वो इससे लड़ रहा है। फायदा किसका हो रहा है? इस लड़ाई में किसका फायदा हो रहा है? हम इक्कीसवीं सदी में रह रहे हैं। ये साइंस का युग है, ये टेक्नोलॉजी का युग है। दुनिया कहीं की कहीं पहुंच गई और हम आपस में लड़ते रह गए। अगर हम आपस में लड़ेंगे, अगर भाई भाई से लड़ेगा तो भारत विश्वगुरु कैसे बनेगा? हमारे देश के अंदर भी चौबीस घंटे बिजली आ सकती है। मैनेजमेंट ठीक करना है, भ्रष्टाचार खत्म करना है, तीन से चार साल लगेंगे। तीन से चार साल के अंदर पूरे देश के अंदर चौबीस घंटे बिजली आ सकती है, पावर कट खत्म हो सकते हैं। और जब देश में पावर कट खत्म होंगे, चौबीस घंटे बिजली आएगी, तभी तो हमारा देश विश्वगुरु बनेगा। लंबे लंबे पावर कट से विश्वगुरु कैसे बनेगा? एक और बात है, कोई पावर प्लांट अगर पचास प्रतिशत कैपेसिटी पे चलता है तो वो जो बिजली पैदा करता है वो बहुत महंगी होती है, और अगर सौ परसेंट कैपेसिटी पे काम करता है तो वो बहुत सस्ती बिजली पैदा करता है। अगर हम अपनी पूरी सौ प्रतिशत क्षमता पे सवा चार लाख मेगावाट बिजली पैदा करनी चालू कर दें, देश में बिजली के रेट आधे हो जाएंगे। हम बिजली एक्सपोर्ट करना चालू कर देंगे, दूसरे देशों को भारत बिजली देना चालू करेगा और अपने देश के अंदर चौबीस घंटे बिजली आनी शुरू हो जाएगी। तभी मेरा भारत विश्वगुरु बनेगा।
मैंने दिल्ली में मुफ्त बिजली देनी चालू की। दो सौ यूनिट तक लोगों के बिजली के बिल हमने माफ कर दिए। कुछ लोगों ने मेरा बहुत मजाक उड़ाया। पंजाब में जब सरकार बनी, पंजाब के अंदर भी हम लोगों ने लोगों को बिजली मुफ्त देनी चालू कर दी कि अगर आपका दो सौ यूनिट तक का बिजली का बिल आता है तो आपको बिजली का बिल नहीं भरना पड़ेगा। कुछ लोगों ने मेरा बहुत मजाक उड़ाया, कुछ लोगों ने मेरी बहुत निंदा की, कुछ लोगों ने कहा Kejriwal फ्री की रेवड़ी देता है। आज मैं देश के सामने दो विकल्प रख रहा हूं। पहला विकल्प, अगर हमें पूरे देश के एक सौ चालीस करोड़ लोगों के दो सौ यूनिट तक के बिजली के बिल माफ करने हैं, केवल डेढ़ लाख करोड़ रुपए का खर्चा आएगा। अगर हमें अपने देश के एक सौ चालीस करोड़ लोगों के दो सौ यूनिट तक के बिजली के बिल माफ करने हैं तो केवल डेढ़ लाख करोड़ रुपए का खर्चा आएगा।